जय भोलेनाथ। स्वागत है आपका इस चैनल पे। आज की वीडियो में आपको बताएँगे अटकंडे का विसर्जन कब होगा, कैसे होगा, इसकी पूरी विधि और क्या गलती आपने इसमें नहीं करनी है। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे इस बारे में, तो उस सब का जो आपको जवाब है इस वीडियो में मिलेगा। अटकंडे का विसर्जन कब करना है। आठ कंडे का विसर्जन नवरात्रों में करते हैं, मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियोस में बताया, आपको भी पता है। पहले नवरात्रि में आठ कंडे का विसर्जन होता है और पहले नवरात्रि में होगा। जब भी आप विसर्जन के लिए जाओगे, सुबह आप भगवान भोलेनाथ की आरती करोगे, पूजा करोगे, उसके बाद आप विसर्जन करोगे। विसर्जन क्या करना है, जो भी आपने आठ दिन की पूजा की हुई है उसका कोई भी सामान जो है वो नहीं रहना चाहिए, वो आपने विसर्जित करना है। ध्यान क्या रखना है आपने वो ज़रूर सुनिएगा। इसको आपने बहते पानी में विसर्जित करना है, पानी खड़ा नहीं होना चाहिए एक जगह जगह पर। जो पानी बहता है, जैसे नदियां हैं, जो बह रहा है पानी, उसमें आपको ये सारा कुछ विसर्जित करना है। अगर आपने कोई मूर्ति रखी है, कोई आपने तस्वीर रखी है, प्रतिमा भगवान भोलेनाथ जी की, वो अलग बात है। लेकिन अगर आपने पार्थिव शिवलिंग बनाकर रखे हैं, उसकी बात आप समझ रहे हो, जो मिट्टी के शिवलिंग मैंने आपको बताया था, माता पार्वती गणपति जी मिट्टी के बनाकर रखते हैं, वो रखे हैं तो वो भी आपने विसर्जित करने हैं। उसके साथ ही आपने अपने धागे विसर्जित करने हैं, जो आपने आठ दिन अपना आठ कंडे का धागा लिया था, माता पार्वती जी का, गणेश जी का और भगवान भोलेनाथ जी का, वो भी आपको विसर्जित करना है। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि वो आपके हाथ में ही बंधा रहे और आप उसे रख लें या कुछ भी है, वो आपको विसर्जित करना होता है। तो इन बातों का बहुत ध्यान रखना है। आठ कंडे का विसर्जन जिस तरह से पूजा रविवार को नहीं होती है, मंगलवार को नहीं होती है, उसी तरह से अटकंडे का विसर्जन भी रविवार और मंगलवार को नहीं होता है। अगर पहला नवरात्रा रविवार या मंगलवार को आता है तो उसका विसर्जन दूसरे नवरात्रे में करते हैं, उससे अगले दिन। लेकिन इस बार बहुत अच्छा योग बन रहा है, सोमवार भगवान भोलेनाथ जी का ही दिन है, उसी दिन आ रहा है विसर्जन का दिन। उस दिन आपने भोलेनाथ जी का प्रसाद बनाना है, जो मैंने आपको पहले भी बताया है। प्रसाद गेहूं के आटे को घी में भूनकर चीनी डालकर कसार बनता है, वो ज़रूर बनाना है। बाकी आपकी यथाशक्ति, आपकी इच्छा है, आप क्या बनाना चाहते हैं, क्या खिलाना चाहते हैं, लेकिन ये प्रसाद आपने बनाना है, भगवान भोलेनाथ जी को चढ़ाना है, लेकर जाना है, विसर्जन के बाद सभी को बांटना है। कोई भी कोई क्वेश्चन हो आपका तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, कोई सुझाव हो तो वो भी आप दे सकते हैं। अगर आप इस चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। जय भोलेनाथ जी।